नमस्कार दोस्तों मैं विनीता सिन्हा एक बार फिर अपने चैनल की माध्यम से आप सभी का हर्दिक अभिनन्दन करती हूँ चलिए आज हम बात करते हैं कोट कार्ड की उसमें भी पेज की और पेज में आज मैं उठाई हूँ पेज आफ सौर्ट के कार्ड और जानते हैं कि पेज आफ सौर्ट का जो कार्ड है वो लव रिडिंग में और लव रिडिंग के फ्यूचर पॉइंट पे आए तो यह हमें क्या कहता है क्या सजेश्ट करता है हमें क्या guidance देता है तो दोस्तों सबसे पहले यह जान ले कि page of source जो है वह एक चेतावनी के रूप में काम करता है आपके आसपास के वातावरन में आपके लिए किसी बैक्ति के दिल में सरवत्तम हित नहीं है कोई घटना दुर घटना घट सकती है इसलि आपके लिए नीचे की जमीन फ्लैट नहीं है इसलिए आपको सतर्क रहने की जरूरत है दोस्तों ऐसे situation में अगर आप love reading कर रहे हैं और page of source आ जाए तो इसका मतलब है कि कुछ ऐसे लोग है जो आपके रिस्ते में interest रखते हैं साइद आपका ex-lover हो या कोई और जो आपके बिफल होते देखना चाहता है या यह भी हो सकता है कि आपके रिस्ते में कुछ अन्य लोग भी है जो आपके साथी की भावनाओं को negative तरीके से प्रभावित कर रहे हैं और अगर दोस्तों वहीं page of source का card love reading में future point पे दिख जाए तो यह हमें क्या संकेत देता है यहे एक अच अच्छा संकेत नहीं है यह आपके रिस्ते में उपस्थित होने वाली समस्याओं का संकेत देता है कि कुछ अन्होनी होने वाली है आपके और आपके partner के रिस्ते में तो आप पहले से ही इसके लिए तयार हो जाएं उस मुसीबत को जहलने को और मुसीबत से लड़ने के लि और page of sorts का card आए तो आपको इन बातों को ध्यान में रख करके आगे की और आप बढ़ेंगे, reading करेंगे, suggestion और guidance लेंगे. इसके साथ ही मैं एक दो point और मैं बताना चाहूंगी कि कुछ एक दो और सवाल, page of sorts के card अगर आ जाए तो ये क्या क्या indication हमें देता चला जाता है. जैसे कोई सवाल हो कि क्या वे मुझे पसंद करते हैं और इस सवाल के जबाब में page of sorts का card आ जाए तो आप क्या समझेंगे? तो यहाँ पर हम ये समझ सकते हैं कि उनकी नजर आप पर तो है पर उनकी feeling पर किसी और की negative effect भी पढ़ रही है. इसी प्रकार अगर कोई सवाल कोई ये कर दे कि क्या हमारा रिस्ता टिकने वाला है या टिकेगा long term में और page of sorts का card आ जाए तो यह हमें क्या इसारा करता है? यह इसारा करता है कि आपके रिस्ते पर औरों की नजर है. लोग आपके रिस्तों को लेकर के बाते बना रहे हैं. आपका रिस्ता खत्रा में है. इसका भविस आसा जनक नहीं दिख रहा है. भविस अनिस्चित सा दिख रहा है. तो दोस्तों अगर आप भी love tarot reading कर रहे हैं किसी के लिए अपने लिए या किसी और के लिए भी कर रहे हैं और page of sorts का card आता है तो आप इन छोटी छोटी बातों को ध्यान में रख करके आप ब और guidance आप लेंगे. मैं उम्मीद करती हूं कि इन छोटी छोटी बातों को जैसे मैं समझा रही हूं उन बातों को समझते हुए आप tarot card reading करेंगे. इसके साथ ही अब मैं बिदा लेती हूं. मिलती हूं इससे आगे एक नई जानकारी के साथ. तब तक आप मेरे वीडियो को द subscribe आवस्य कर लें. जिससे आप सबको इस तरह की बहुत ही महत्पुन जानकारी आप तक सब